सो हेलो गाइस की हाल चाल सत श्री अकाल। मैं ड्राइंग आर्टिस्ट आदित्य मिश्रा।
आज हम सीखने वाले हैं कि किसी भी रेफरेंस इमेज में ग्रिड कैसे अप्लाई करें। हे गाइस, तो हम अपनी फ़ोन स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब हमें ग्रिड बनाने के लिए सबसे पहले एक ऐप चाहिए होगा। उस ऐप का नाम है ग्रिड फॉर आर्ट। आप प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर, ऐप स्टोर में हर जगह अवेलेबल होता है। इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसे ओपन करिएगा। मैं पहले से डाउनलोड करके रख, तो अब हम ये ऐप ओपन करते हैं। ये ऐप ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जो न्यू का ऑप्शन होगा उसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको ये फ़ाइल पे ले जाएगा। यहाँ से आपको कोई भी अपनी एक फ़ाइल सेलेक्ट कर लेनी है। मैं फ़ाइल अपनी सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इस फाइल सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में एक कैनवास का ऑप्शन होगा, डिफ़ॉल्ट लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर इस पर आपको अपने पेपर का साइज़ करना है, चाहे आपका A one, A two, A three and A four कोई भी हो, उसको आपको सेलेक्ट करना है। फ़िलहाल मैं ए फोर कर रहा हूँ। पेपर का साइज़ अगर आपको नहीं पता कौन सा है तो आप यहाँ पे स्केल लेके डायमेंशन आपके जो हो तो आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ ट्वेंटी वन आएगा एंड ट्वेंटी नाइन आएगा। मैं आपको ये अगले शॉर्ट में दिखा भी दूंगा पार्ट टू में। उसके बाद आपको यहाँ पे एडजस्ट वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे जाके सिचुएशन, सिचुएशन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ सिचुएशन फुल्ली डाउन कर देना है। फिर गाइस हमें यहाँ एक ग्रिड वाला ऑप्शन है, ग्रिड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ हमें जो फाइव लिखा है उसे अपने हिसाब से करके, जैसे हमें टू कर रहे हैं, मतलब बेसिकली ये एक ग्रिड वाला ऑप्शन होता है टू का सेंटीमीटर का, जिसे आप टू बाई टू करके मार्क करके आप लाइन खींच सकते हैं। एंड यहाँ पे एक कलर का ऑप्शन है, यहाँ पे आप कोई भी कलर चेंज कर सकते हो जो आपका, जो आपको सूटेबल लगे। एंड उसके बगल में डायगोनल का ऑप्शन है, यहाँ पे आप अगर और प्रोफेशनल ड्राइंग करना चाहें तो आप इसको भी कर सकते हैं, इसमें भी बहुत सारे कलर मिलते हैं आपको। एंड यहाँ पे एक ऑप्शन है टेक्स्ट का, इसे अगर आप ओपन कर देंगे तो आपका पेपर नहीं भूलेगा कि कौन से बॉक्स में थे। एंड अभी लास्ट टूल है यहाँ पे, जहाँ पे आप हमको मिलेगा एक रियल साइज। रियल साइज में अगर क्लिक करेंगे तो आपको वही सेंटीमीटर मिलेगा जो आपको पेपर में मिलेगा। उसके जस्ट बगल में है लॉक का ऑप्शन, अगर ये लॉक कर देंगे आप तो आपका कोई पेपर मूव नहीं होगा। उसके बाद यहाँ full screen, full screen click करेंगे तो आपका पूरा फुल स्क्रीन पे आ जाएगा। एंड जस्ट बगल में है सेव एंड शेयर, आप इन दोनों में सेव करके दोनों में से आपके गैलरी पे आ जाएगा।